प्राचीन समय में शिक्षा का लक्ष्य व्यक्ति का चरित्र निर्माण तथा व्यक्ति का विकास करना था। उस समय शिक्षा का अर्थ बच्चे को साक्षर बनाने तथा उसमें विभिन्न विषयों की जानकारी देने तक ही सीमित था। किंतु समय के साथ साथ शिक्षा की धारणा में परिवर्तन हुआ। शिक्षा सामाजिक परिवर्तन का साधन समझी जाने लगी। अब शिक्षा का उद्देश्य केवल मानव का सांस्कृतिक विकास करना ही नहीं, अपितु मनुष्य को सभी भौतिक सुख संपदाओं को भी प्रदान करना है, ताकि मानवीय जीवन सुखपूर्वक बनाया जा सके। आर्थिक विकास में शिक्षा के योगदान को देखते हुए शिक्षा में किया जाने वाला खर्चा निवेश कहलाता है। निवेश इसलिए कहा जाने लगा क्योंकि अगर आज शिक्षा के अंदर खर्च किया जाता है तो भविष्य में वो वापस आने वाला होता है। किसी भी समाज के पास तीन साधन होते हैं, भौतिक साधन, मानवीय साधन, आर्थिक साधन। मानवीय साधनों से तात्पर्य जनसंख्या अथवा लोगों से है। इस प्रकार शिक्षा पर जो खर्च किया जाता है वह उपयोग नहीं, निवेश होता है, क्योंकि शिक्षा शिक्षित प्रशिक्षित जनशक्ति का निर्माण करती है और कुशल जनशक्ति ही समाज, देश और राष्ट्रीय आय के लिए लाभदायक हो सकती है। अब निवेश क्यों कहते हैं? शिक्षा कुशल जनशक्ति का निर्माण करती है। शिक्षा द्वारा रोजगार के अवसर मिलते हैं। शिक्षा व्यक्ति की भावी आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। शिक्षा उत्पादन को बढ़ाने में मदद करती है। शिक्षा विनियोजन में कठिनाइयाँ भी आती हैं। आज शिक्षा पर जो खर्च किया जाता है उसका लाभ दस से पंद्रह साल बाद होता है। कई बार अनपढ़ या अशिक्षित व्यक्ति भी उत्पादन बढ़ाने में सहायक होता है। अनपढ़ कोई बिजनेस कर लेता है और पढ़े लिखे को रोजगार नहीं मिलता तो हम बेरोजगार की श्रेणी में रख देते हैं। आज के दौर में व्यावसायिक शिक्षा पर ज़्यादा निवेश किया जाता है, जो लाभकारी भी सिद्ध होता है। लेकिन सामान्य शिक्षित लोगों की बेरोजगारी की जनसंख्या बढ़ती जा रही है। शिक्षा का निवेश किया जाए तो उसमें रुचि, प्रेरणा, वातावरण की भूमिका भी रहती है। तो ये था शिक्षा के बारे में कि शिक्षा पर जो खर्च किया जाता है वो खर्च नहीं अपितु निवेश कहलाता है, जो भविष्य में हमें लाभदायक होने वाला है, लाभ देने वाला होता है।